Dear students of class 10th, आज का जो टापिक है, नए टापिक है आज, chemistry का है, Effects of Oxidation Reaction in Everyday Life, What are the effects of oxidation reaction in everyday life? तो इस टापिक में, दो चीज़े हमें एक्स्पेन करनी हैं, there are two, two common effects of, there are two common effects of oxidation reaction, there are two common effects of oxidation reaction, which can be observed, which can be observed in everyday life. oxidation reaction के हमारे everyday life में हमारी रोज मर्व जिनगी में इसके दो अभाइम एसरात हैं, जो हमें अक्सर दिखाई देते हैं जो हमारे रोज मरा जिन्दगी के साथ तालुक रखते हैं नमबर वन इस करूजन अफ मेटलूस करूजन अफ मेटलूस और दोसरा जो है देट इस रेंसिटिटी तो अब इन में इनको अलग-अलग एक्स्पेंड करेंगे पहले हम उठाईंगे इसमें नमबर वन देट इस कुरूजन अफ मेटलूस करूजन अफ मेटलूस करूजन अफ मेटलूस किसको कहते हैं करूजन कहते हैं रस्टिंग को जंग खासा यह कुन चीज़ जंग खासा खाई खासा ताफ इस करूजन वना वो यह लिए से मेटलन खाई खासा छिए ताफ इस करूजन वना simply अगर जादे में दिविशन लेखो, the process in which metals are eaten up, the process in which metals are eaten up gradually. metals are eaten up gradually by the action of by the action of air, moisture, air, moisture or chemicals. such as acidus, such as acidus. इसमें acidus ज्यादे तर आते हैं on their surface. this is the definition of corrosion. अब corrosion के क्या मतलब है? यह साथ प्रासेज, यह एक ऐसी अमल है, जिससे metals are eaten up, जिसमें metals are eaten up gradually, generally, when these metals are exposed to air, moisture or chemical such as acidus, when we expose the metals in air, where the moisture is present, the rusting takes, तो इता आवन которого एndो ए कर्योद कोया है वंसा नावसे Richmond आवन मेंमेच मालिक सरे मेसें यह गोद नावसे हैं आवति हो पैङय में यह खवे करी तो आते आवन हें आथा सची कुरूजन गसा अथा सची रस्टिंग गसा अथा सची खाई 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 आत्म यह फारा एग्जामपल हो लो कुरूजन आफ आइरन जब हम लोहे को बाहर रखते हैं तो वह अलडी एक्सपोजड आइर में रहता है तो आहिस्ता आहिस्ता उसकी ऊपर आप चाड़ता है तो पेच्छ सो लिदर्स खाई खाई खासा अधिस आइरन उपसाइड तो इस कुरूजन बना यहां जब हम एक कील को लेते हैं जब हम किसी जगा कील को लगाते हैं और बाद में वो कील जब हम दस दिन पंदरां दिन या बीस दिन के बाद देखते हैं करन का बनाशन देखते हैं ऍवला झाल को लगाते हैं यहां कील को लेते हैं झाल sign भी सेbt अधिस अधिस ग्वैं वो कEric और धच? जाँ है रीट वुचान ची था आसन जाँ खुतमों तर इस आसन खाई ख़श्मत तक्या अमल ची आसन पुरूजन गूमत तर दिख क्यो ख़ए आसन गूमत था एक्सपोजब इन एयर विद मॉईस्टरूज़न का यह किमीकल एचर यह किसी जगह होता है किने एकसर नहीं होता है को इस अख़ित इसमें बाहर जुछ से होती है उर्क पिर ढागयाँ, नेहों मेदात आए कालाइए पर देड़ में, रिख बागया है पड़ी है, तो तुम रिख रिखेंगा, ज़ एक की रिखेंगा, नेहों कि वंगा है तन्यमुता, फ्ला कि सोते हैं निन चित क्ते करले मां क्पारुजाब करतू थाे है, ब découvrir करके जो हम लेकर टेंड जिस तरहती है यॉआतमा कातक है? क्या टते हिंक अथमेत न हमायची राश ठाशी म्याची है ? मेटल्स गयाची ट के अखें अथमेत लिह सिर्ग ट गिजन्या . In this process, in this process, metals get oxidized. In this process, the metals get oxidized by the air. In this process, the metals get oxidized by the air. In this process, the metals are oxidized by the air. In this process, the metals have oxidized by the air. से इन प्रेजन आप मोईस्टर मुझूद हो तो तब इनमें यह जंग चाड़ता है तो इससे इसमें यह एक नया चीज वजूद में आता है यह जिसमें वो कलर जिसका वो ब्राउन कलर होता है जिसको हम अक्साइड केते हैं पील अप एक्स पोज़ँ पता अचिज वार वार गसाँ आती है यह से अक अगलेर चीज पिल आप गसा डाव फील ओआगज़ नहिया यer रस्टिज ये इसमें गिर जाती है नहीं वो गिर जाती ह 295 तो इससे आहस्ता आहस्ता आश्ता आहस्ता ये मेटल जो होता ग्रेजविली यह खतम हो जाता है, पतला हो जाता है, तो यह process होती है इस corrosion में, तो यह corrosion जो है, अब इसमें एक example में दूँगा, simply iron की, अगराध यह आएन यमुन, the corrosion of iron, the corrosion of iron is called केसे, अगरा आए आस्कुरूजिन गहिए, तो यह इन जडरल मतल रन हों, मगराध आएन स्कुरूजिन सेंना, तो यह दूए रस्टिं, the corrosion of iron is called rusting जब यही अमल iron में होती है when iron is exposed when iron is oxidized by oxygen of iron in presence of moisture such process is called rusting उसको हम rusting कहते हैं तो यह जो इसमें जो reaction होती है इस iron में इसके reaction के जरी में आपको दिखाऊँगा क्या होता है iron plus oxygen plus water जिसे water vapors यह water हम कहेंगे तो यह तीर चीज़े मिल जाती हैं आपसमें iron, oxygen and water iron, oxygen and water it gives us Fe 2 O 2 3 F e 2 O 3 into H 2 O तो यह बन जाता है इसमें hydrated iron third oxide इसको कहते हैं hydrated iron third oxide इसका इसका नाम है hydrated iron third oxide simply हम कहते हैं इसको rust R U S T simply हम कहेंगे इसको rust तो यह जो है it is iron तो इसको balance करेंगे यहां यहां टू डालेंगे यहां 3 और यहां इसमें into 2 तो इस तरह यह balance हो जाती है तो यह बन जाता है when iron oxygen and water when these three combine when these three combine this process takes place this oxidation takes place यह oxidation हो जाती है इस iron की क्योंकि इसमें मुझूल होता है यह oxygen आप iron हो गया यह in presence of moisture हो गया यह water इन दो की मुझूदगी में यह iron oxidized होता है तो इसका बन जाता है hydrated iron third oxide जिसको हम rust कहते हैं तो यह rust होती है इसको यह simple example है क्योंकि हमारी जो डेली यह जो डेली life में जो हम देखते हैं हमारी जो होती है यह iron के साथ ही ज्यादा तालुक होता है हम iron का देखते हैं तो घर में भी होता है जब भी हम कोई चीज लाते है iron का बाहर रहता है तो इसमें यह zunk जड़ जाता है उसमें यही अमल होती है इसमें यही अमल होती है यह reaction होती है उसमें तो उसको हम hydrated iron oxide कियाते हैं, जिसको हम rust कियाते हैं, तो ये corrosion जो होता है, इस corrosion से इस object क्या होता है, this corrosion, this corrosion weakens the metals, इससे ये metal कमजोर हो जाता है, इससे क्या होता है, corrosion weakens the, corrosion, weakness the metals, इससे ये metals जो होता है, जिनमें ये corrosion होता है, वो कमजोर हो जाता है, क्योंकि उसकी एक एक लियर, इस corrosion से खतम हो जाती है, जब एक एक लियर खतम हो जाती है, पतला हो जाता है, वो कमजोर हो जाता है, because they are metal objects metal objects इससे ये metal objects कमजोर हो जाते हैं and structures and cut short their life and cut short their life और उनकी वो जो उमर जो होती है वो कम हो जाती है इस iron object की उमर कम हो जाती है इससे एक एक लियर कुरूजन से खतम हो जाती है तो वो या या इसकी वो life जो होती है वो खतम हो जाती है अब मसला है क्या ये चीज़ें बचाई नहीं जा सकती है हाँ इन चीज़ों को हम बचा भी सकते हैं तो उसके लिए prevention है how we prevent this corrosion of metals तो इसके बाद है इसका prevention how we prevent the corrosion of metals prevention prevention हम कैसे करेंगे इसको इस metal इन metals को इस corrosion से कैसे बचाया जा सकता है तो इनको simply हम आसानी से बचा सकते है corrosion of metals can be prevented by corrosion of metals can be prevented by इनको हम बचा सकते हैं इनको हम बचा सकते हैं number one by painting अगर हम किसी भी को metal object को लाएंगे अगर हम उसके उपर paint करेंगे तो paint से क्या होगा paint से ये corrosion नहीं होगा जो जो corrosion है paint जब हम उसके paint की एक layer चड़ाएंगे इसके उपर तो corrosion नहीं होगा क्यों नहीं होगा because surface of metal doesn't expose to iron इसका सभी मेटल इस सर्फेश आसानी paint कारागे इस इस चानी painting उससे आदक काराँचा painting से रस्टिंग बचाँ paint जब एक्स चानी मेटल चन्रोलोज हैं, मेटल सर्फेस चन्रोलोज हैं, कि मेटल सर्फेस या इस पैंट से बंद रहती है, जो या या ऑक्सजडन आइर के साथ रेक्शन नहीं कर सकता है, तो इससे हम बचा सकते हैं पैंटिंग से, बाइ एप्लाइइंग ग्रीस, दूसरा बाइ ग्रीस, जो ग्रीसिंग हम करते हैं, मिशीन पार्ट्स में जो ग्रीसिंग हम करते हैं तो ग्रीसिंग इसलिए कियों किया जाती है, गाड़ीओ नचनुक परूठ, नचनुक्ट हम घाती है तो और हम इसको by oilis के साथ भी तो तेल भी डाला जाता है, कुछ machine parts में तेल भी डाला जाता है, उस तेल से भी उसमें rusting नहीं होती है, तो यह चीज़ें हैं, इन चीज़ों से हम simply इस rusting को बजा सकते हैं, तो एक अहम चीज भी है, एक अहम में आया prevention है, जो अक्सर किया जाता है, that is called galvanization, that is called galvanization, galvanization, to galvanization भी की जाती है, galvanization से भी हम इस process को रो सकते हैं, तो galvanization क्या होती है, galvanization क्या है, the process of depositing the layer up, zinc metal, यह लहाँ से इस quintly metal aspect, zinc layer खालो, zinc एक metal होता है, जब इसको temperature दिया जाता है, तो वो पिगल जाता है, पानी जैसा बन जाता है, तो उसकी जब वो layer किसी भी metal पर हम चड़ाते हैं, तो उसी को हम galvanization कहते हैं, जब भी हम किसी भी metal को zinc layer, zinc की coating क्याते हैं, उसी को हम galvanization कहते हैं, तो यह जो zinc जो है, zinc layer जब उस पर चड़ते हैं, बाद में यह metal जो होता है, यह exposed IR में नहीं रहता है, तो वहां भी इस वहां बचा सकते हैं, तो galvanization, तो इस galvanization को, अब प्रॉस्व डिपासिटिग, अब झोडर्ड थिन लियर आफ जीं, a thin layer of zinc zinc, thin layer of zinc on the surface of thin layer of zinc on the surface of iron on the surface of iron iron metal surface of galvanize zinc coating on the surface of iron objects is called galvanization when we deposit a thin layer of zinc metal thin layer of zinc metal यह भी metal है जब हम कोई thin layer of zinc metal किसके surface iron objects के surface पर चड़ाएंगे उसको हम galvanization के कहते हैं तो उसके जरीए भी हम उस iron object को इस corrosion से इस rusting से बजा सकते हैं तो यह था एक टाइप effect of obsidation reaction in everyday life जो rusting है जो corrosion है तो corrosion को हम किस तरह corrosion कैसे होता है इसमें कौन सी reaction होती है और इसको हम कैसे बजा सकते हैं प्रुविल्टिक हम इसको कैसे कर सकते हैं तो आज यही कल हम इसका rancidity जो दूसरा part है इसका that is rancidity उसको हम का सकते हैं आरेगे तो एंका शत्राव